नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो पिछली video में हमने पोषक तत्वों के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने विटामिन को छोड़कर बाकी सभी पोषक तत्वों के बारे में पढ़ लिया था। तो आज हम विटामिन के बारे में पढ़ेंगे और इस video में हम पहले ट्रिक के साथ सभी विटामिन के रासायनिक नाम याद करेंगे। तो आज के इस video में आपको जितने भी विटामिन के रासायनिक नाम हैं सब याद हो जाएंगे। पहले हम ट्रिक से इनको याद करेंगे, उसके बाद सभी विटामिनों को एक एक करके पढ़ेंगे कि आखिर कौन सा विटामिन हमें किससे मिलता है और किस विटामिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है, वो हम एक एक करके सभी विटामिन के बारे में पढ़ेंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। तो आज के इस video से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि आखिर विटामिन कहते किसे हैं। तो विटामिन ऐसे कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो कि हमारे शरीर में ऊर्जा तो नहीं देते, लेकिन उपापचय क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। उपापचय क्रियाएं यानी कि मेटाबॉलिज्म, पाचन की दर को नियंत्रित करते हैं। और विटामिन हमारे शरीर में रोगों से रक्षा करने का कार्य करते हैं। तो विटामिन का काम क्या होता है? तो विटामिन हमें ऊर्जा तो नहीं देते, लेकिन हमारे शरीर की रोगों से रक्षा करते हैं। पिछली video में भी मैंने आपको बताया था कि जो विटामिन है इनका क्या कार्य है, तो हमारे शरीर की रोगों से रक्षा करना, ये विटामिन का कार्य है। तो विटामिन की खोज किसने की थी? तो विटामिन की खोज सबसे पहले होपकिंस के द्वारा की गई थी। इन्होंने विटामिन की खोज तो कर ली, परंतु इन्होंने उसका नामकरण नहीं किया। इन्होंने ये तो ढूंढ लिया कि कुछ पोषक तत्व हैं जो हमारे शरीर की रोगों से रक्षा करते हैं, परंतु इन्होंने इसका नामकरण नहीं किया। तो आगे चलकर 1912 में कासिमिर फंक ने विटामिन शब्द का नामकरण किया था, इसीलिए इन्हें ही विटामिन का खोजकर्ता माना जाता है। तो जब भी परीक्षा में आपसे पूछा जाए कि विटामिन के खोजकर्ता कौन है, तो कासिमिर फंक ही आपको बताना पड़ेगा। तो फंक को ही विटामिन का खोजकर्ता माना जाता है, क्योंकि इन्होंने ही इसका नामकरण किया और इन्होंने ही विटामिन पर डिटेल में अध्ययन किया। तो फंक को ही विटामिन का खोजकर्ता माना जाता है। तो हमारे शरीर में लगभग तेरह विटामिन की आवश्यकता होती है। तो वो कौन-कौन से विटामिन हैं वो आगे हम देखते हैं। तो देखिए, तेरह प्रकार के विटामिन की आवश्यकता हमारे शरीर को होती है। तो वो कौन-कौन से विटामिन हैं? तो vitamin A, vitamin B complex. तो देखिए, जो विटामिन b है ना, इसकी एक पूरी फैमिली है। तो विटामिन b आठ प्रकार के होते हैं, वो आगे हम देखेंगे, जिन्हें मिलाकर हम बी कॉम्प्लेक्स कह देते हैं। तो B complex, vitamin C, Vitamin D, vitamin E और विटामिन k। तो देखिए बी कॉम्प्लेक्स कितने विटामिन हैं? आठ विटामिन। तो बी कॉम्प्लेक्स को छोड़ दिया जाए तो बाकी के जो विटामिन हैं ए, C, D, E और के, ये पाँच विटामिन हैं। और बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन आते हैं? तो आठ विटामिन आते हैं। तो टोटल मिलाकर आठ और पाँच कितने हो गए? तो तेरह विटामिन हो गए। तो हमारे शरीर को तेरह विटामिन की आवश्यकता पड़ती है। आप इन्हें A, B, C, D, E और के इस तरह याद रखना। तो घुलनशीलता के आधार पर विटामिन दो प्रकार के होते हैं। तो विटामिन या तो पानी में घुलते हैं या वसा में घुलते हैं। तो वसा के बारे में यानी कि फैट के बारे में पिछली video में हमने पढ़ लिया था। तो जो विटामिन होते हैं या तो पानी में घुलते हैं या वसा में घुलते हैं। तो जो जल में घुलनशील हैं वो कौन-कौन से विटामिन हैं? तो परीक्षा में पूछा जाता है कि बताइए कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है या कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। तो विटामिन b और विटामिन c ये जल में घुलनशील हैं और जो बच्चे vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन k ये वसा में घुलनशील हैं और इन्हें याद रखना भी आसान है। तो इसकी ट्रिक क्या है? तो वाटर में कौन से घुलनशील हैं? बी और सी। डब्ल्यू बी सी के बारे में पता होगा, ये हमारे ब्लड का ही पार्ट है। नहीं पता तो कोई बात नहीं, हम ब्लड वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, परंतु आपने इसके बारे में सुना तो ज़रूर होगा। डब्ल्यू बी सी यानी वाइट ब्लड सेल। तो डब्ल्यू बी सी से ही हम याद रखेंगे, डब्ल्यू से वाटर और बी सी से विटामिन। तो वाटर में कौन से विटामिन घुलनशील हैं? तो बी और सी। तो डब्ल्यू बी सी से आप याद रखिएगा कि वाटर में विटामिन b और विटामिन c घुलनशील हैं और जो बाकी बचे विटामिन वो किस में घुलनशील होंगे? तो Vitamin a, D, E और के ये वसा में घुलनशील होंगे और विटामिन b और सी ये वाटर में घुलनशील होंगे। कि जो विटामिन b है और विटामिन c है जो कि पानी में घुलनशील हैं, इन्हें प्रतिदिन भोजन के रूप में लेना होता है, क्योंकि ये मूत्र के रूप में यानी कि पेशाब के रूप में शरीर से बाहर निकल जाते हैं और यह हमारे शरीर में ज़्यादा देर तक नहीं रहते। तो विटामिन b और विटामिन c की आवश्यकता हमें ज़्यादा होती है, प्रतिदिन होती है, क्योंकि ये विटामिन जल में घुलनशील हैं और मूत्र के रूप में ये हमारे शरीर से बाहर निकल जाते हैं, तो ये विटामिन हमारे शरीर में ज़्यादा देर तक नहीं रह पाते। और जो Vitamin a, D, E और के हैं ये वसा में घुलनशील हैं, जिसके कारण क्या होता है, ये वसीय ऊतकों यानी कि फैटी टिश्यू में संचित हो जाते हैं, स्टोर हो जाते हैं और हमारे शरीर के अंदर बहुत दिनों तक या महीनों तक भी रह जाते हैं। तो जो वसा में घुलनशील विटामिन है ये हमारे शरीर में लंबे समय तक रह जाते हैं, यानी कि डेली इनकी ज़रूरत हमें नहीं पड़ती।
लेकिन जो विटामिन b है और c है, ये पानी में घुलनशील है, तो पानी के द्वारा ही यानी कि मूत्र के द्वारा ही हमारे शरीर से निकल जाता है, तो इनकी ज़रूरत हमें ज़्यादा पड़ती है। तो उसके बाद आगे हम पहले जो भी विटामिन हैं इनके जो रासायनिक नाम हैं वो ट्रिक से याद कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब भी विटामिन से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो 60% क्वेश्चन उसके रासायनिक नाम से ही पूछा जाएगा। 60% तक विटामिन से जो प्रश्न बनते हैं वो उनके केमिकल नेम से ही बनते हैं, तो हमें ये याद होना चाहिए। और इनका नाम ऐसा है कि इन्हें याद रखना आसान नहीं होता, तो एक ट्रिक की सहायता से जो हो सकता है आपने पहले ही पढ़ी हो, इससे हम इसे याद करेंगे। तो ट्रिक क्या है? रथ एक टॉफ़ी, ये आपको याद रखना है। जब भी विटामिन का रासायनिक नाम आपसे पूछा जाएगा तो आपके दिमाग में ये ट्रिक आनी चाहिए, रथ एक टॉफ़ी। तो बी कॉम्प्लेक्स को हटा दिया जाए, अकेला हम विटामिन b ले लें तो छः विटामिन होंगे, A, B, C, D, E और k। जो विटामिन b की फैमिली है वो नेक्स्ट स्लाइड में हम देख लेंगे। पहले हम विटामिन a से लेकर विटामिन k तक जो रासायनिक नाम है वो देख लेते हैं। तो ट्रिक क्या है? रथ एक टॉफ़ी। तो Vitamin a का रासायनिक नाम क्या है? रथ का रा Retinol. विटामिन b का रासायनिक नाम क्या है? था थायमिन। Vitamin c का रासायनिक नाम क्या है? ए से Ascorbic acid. Vitamin d का रासायनिक नाम क्या है? का से कैल्सिफेरोल। Vitamin e का रासायनिक नाम क्या है? टॉफ़ी का टो टोकोफेरोल। और विटामिन k का रासायनिक नाम क्या है? फी यानी कि फिलोक्विनोन। तो जब भी आपसे Vitamin a से लेकर विटामिन k तक कोई भी रासायनिक नाम पूछा जाए तो आपको लिख लेना है रथ एक टॉफ़ी, तो रा से Retinol, था से थायमिन, ए से Ascorbic acid, का से कैल्सिफेरोल, टो से टोकोफेरोल और फी से फिलोक्विनोन। तो आगे अब हम जो विटामिन b है ना, पूरी विटामिन b की जो फैमिली है उनके रासायनिक नाम देख लेते हैं। तो वैसे अगर आप इन्हें याद करना चाहेंगे तो ये केमिकल नेम है, इसीलिए इन्हें ऐसे याद रख पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन ट्रिक के माध्यम से आप इन्हें याद रख पाएंगे। तो पहली ट्रिक हमने देखी रथ एक टॉफ़ी, जिससे हमें छः विटामिनों के नाम याद रहेंगे। बाकी की जो विटामिन b की पूरी फैमिली है वो हमें कैसे याद रहेगी, तो उसकी ट्रिक है थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। <laughs> ये आपको याद रखना है, थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। तो विश्वास करिए अगर आप ट्रिक से याद करेंगे, एक बार रिवाइज़ कर लेंगे, तो जब भी ये क्वेश्चन आएगा और आप ये ट्रिक लिख लेंगे ना, तो आपका रासायनिक नाम से जब भी प्रश्न पूछा जाएगा तो कभी गलत नहीं होगा और यहाँ से प्रश्न बनना तय है। तो विटामिन b की जो पूरी फैमिली है इसका रासायनिक नाम कौन सी ट्रिक से याद रखेंगे? थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। एक बार दोबारा बोलिए, थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा।
तो जो विटामिन बी है इसी को बी वन कहते हैं। पीछे हमने इसके बारे में पढ़ा कि विटामिन बी को थायमिन कहते हैं, तो बी को ही बी वन कहा जाता है। तो यहाँ पर पूरे विटामिन बी की फैमिली देख लेते हैं। पहले है बी वन, फिर आएगा B two, B three, B four नहीं है, B five, B six, B seven, फिर बी एट नहीं है, बी नाइन आएगा और बी नाइन के बाद बी ट्वेल्व आएगा। तो अब इसकी ट्रिक से याद करते हैं। थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा, तो थो से थायमिन, उसके बाद रा से राइबोफ्लेविन, न्यू से निकोटिनेमाइड या इसे नियोक्सिन भी कहते हैं, तो न्यू से नियोक्सिन, पेंट से पेंटोथेनिक अम्ल, पर से पायरिडोक्सिन, बायो से Biotin, फा से फोलिक अम्ल और सा से साइनोकोबाल्मिन। तो इस प्रकार आप ट्रिक से याद कर पाएंगे। तो एक बार मेरे साथ दोबारा दोहराइए। ट्रिक क्या है? थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा, तो थो से क्या होगा? थायमिन, रा से राइबोफ्लेविन, न्यू से नियोक्सिन, पेंट से पेंटोथेनिक अम्ल, पर से पायरिडोक्सिन, बायो से Biotin, फा से फोलिक अम्ल और सा से साइनोकोबाल्मिन। तो ट्रिक तो मैंने आपको बता दी, तो ये ट्रिक आप लगाएंगे कैसे? तो ट्रिक से आपको रासायनिक नाम पूरा याद नहीं रहेगा। जैसे देखिए, अगर आपसे पूछा जाएगा कि विटामिन बी थ्री का नाम क्या है, तो आपके दिमाग में ट्रिक क्या आएगी? थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। तो थोड़ा बी वन और बी टू तो ऐसे ख़त्म हो गए, तीसरे पे है न्यू, तो ना से ही इस विटामिन के नाम की शुरुआत होगी। तो आप ऑप्शन में देखेंगे अलग अलग प्रकार के विटामिन होंगे, तो जो ना से शुरू हो रहा होगा और आपने एक बार पढ़ा भी होगा, तो ऐसा तो है नहीं कि ना से कुछ भी लिखा हो तो आप टिक कर देंगे। पहले आपके दिमाग में ना आएगा, उसके बाद आपके दिमाग में आ जाएगा या तो निकोटिनेमाइड दिया होगा या न्यूसिन दिया होगा। तो इस प्रकार आप इस ट्रिक की सहायता से विटामिनों के रासायनिक नाम को याद कर पाएंगे। तो अब हम एक एक करके सभी विटामिनों के बारे में पढ़ते हैं। तो आपसे विटामिन के बारे में क्या पूछा जाएगा? तो तीन प्रकार के प्रश्न बनते हैं। पहला तो ये कि विटामिन का रासायनिक नाम क्या है, दूसरा इसका सोर्स यानी कि स्रोत पूछ लिया जाता है कि बताइए ये विटामिन हमें किससे मिलेगा, और तीसरा प्रश्न ये कि इस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो ये तीन प्रकार के प्रश्न विटामिन से बनते हैं। तो पहले है विटामिन ए। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम हमने पढ़ लिया, Retinol है। इसका स्रोत क्या है, यानी कि विटामिन ए हमें किससे मिलता है? तो सबसे ज़्यादा गाजर में विटामिन ए पाया जाता है। तो जब भी विटामिन ए से प्रश्न पूछा जाएगा तो 99% ऑप्शन में गाजर ही दिया होता है। तो गाजर में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। उसके बाद पके हुए फलों में जैसे कि आम, पपीता, हरी पत्तेदार सब्जियों में, पनीर, दूध, मांस, मछली और अंडा, इसमें विटामिन ए पाया जाता है। तो गाजर के बारे में आपको पता होना चाहिए कि गाजर में विटामिन ए पाया जाता है भरपूर मात्रा में। और इसी के साथ सुनहरा चावल, जिसे गोल्डन राइस कहते हैं, जिसे जेनेटिकली मॉडिफाइड किया गया है, यानी कि अनुवांशिक रूप से इसे मॉडिफाई किया गया है, सुनहरा चावल। तो यह भी एक एग्जाम में पूछा भी गया था कि सुनहरे चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन ए पाया जाता है। तो मैंने पहले जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उन्हें स्टडी किया, उसी के बेसिस पर मैंने ये पूरी वीडियो बनाई है। तो सुनहरे चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin A. और गाजर में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin A. उसके बाद देखते हैं कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। तो रतौंधी, जिसे नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, इस बीमारी में जो व्यक्ति होता है उसको सूर्यास्त के बाद, यानी कि जैसे ही शाम होने लगती है उसके बाद उसको दिखना कम हो जाता है। तो वैसे तो जैसे ही शाम होने लगती है हमें भी दिखना कम हो जाता है, परंतु इनको धुंधला दिखाई देने लगता है, हमें धुंधला नहीं दिखाई देता। अगर रोशनी कम है तो वो पता चलता है, हमें उसी प्रकार दिखाई देगा। लेकिन इनको क्या होता है, जैसे जैसे सूर्यास्त होता है ना, इनको धुंधला दिखाई देने लगता है। जैसे एक आदमी को चश्मा लगा होता है, अगर वो चश्मा उतार दे तो उसे कैसे दिखाई देता है, ठीक उसी प्रकार इनको सूर्यास्त के बाद धुंधला दिखाई देने लगता है। ये पूछा गया है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, तो रतौंधी। और दूसरा रोग है जीरोपथैल्मिया, इसमें क्या होता है, तो इसमें आंखें शुष्क हो जाती हैं। तो विटामिन ए की कमी से कौन कौन सा रोग होता है, रतौंधी और जीरोपथैल्मिया, ये विटामिन ए की कमी से होता है। और विटामिन ए की कमी को किसके माध्यम से पूरा किया जा सकता है, तो गाजर में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। तो उसके बाद पढ़ते हैं विटामिन c। तो विटामिन b के बारे में हम लास्ट में पढ़ेंगे, जो पूरे विटामिन b की फैमिली है ना, उसे हम लास्ट में देख लेंगे। पहले हम जो बाकी के विटामिन हैं इन्हें पढ़ लेते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो विटामिन ए हमने पढ़ लिया, अब देखते हैं विटामिन c। तो विटामिन c का रासायनिक नाम क्या है, एस्कोर्बिक अम्ल, Ascorbic acid. और इसका स्रोत क्या है, यानी कि किससे हमें विटामिन c मिलेगा, तो आंवले में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन c पाया जाता है। याद रखिएगा, विटामिन c सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है, आंवले में। और ज़्यादातर जो भी खट्टे फल होते हैं ना, उसमें विटामिन c पाया जाता है। तो याद रखिएगा, जो भी खट्टे फल हैं जैसे नींबू, संतरा, इमली, इन सभी में क्या पाया जाएगा, विटामिन c पाया जाएगा। तो खट्टे फलों में अमरूद, नारंगी, पपीता, इन सब में विटामिन c मिलता है।
तो जो विटामिन c है ना, इसे घाव भरने वाला विटामिन भी कहते हैं। तो जब भी हमारे शरीर में कहीं पर चोट लगती है ना, तो विटामिन c क्या करता है, घाव को भरता है, तो इसे घाव भरने वाला विटामिन कहते हैं। और ये प्रश्न पूछा भी गया है कि किसे घाव भरने वाला विटामिन कहते हैं, तो विटामिन c को। और प्रचुर मात्रा में विटामिन c किसमें पाया जाता है, तो आंवले में पाया जाता है। तो इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, तो विटामिन c की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है, जिसमें क्या होता है कि मसूड़ों में सूजन आ जाती है और खून निकलने लगता है और इसमें दांत कमज़ोर हो जाते हैं और मुंह से भी दुर्गंध आने लगती है। तो विटामिन c की कमी से कौन सा रोग होता है, तो ऑप्शन में स्कर्वी रोग दिया होता है। तो स्कर्वी में क्या होता है कि मसूड़े सूज जाते हैं, जैसा आप इमेज में देख रहे हैं, मसूड़े सूज जाते हैं और उसमें से खून निकलने लगता है स्कर्वी के कारण। तो विटामिन c के बाद देखते हैं विटामिन d। तो विटामिन d का रासायनिक नाम क्या है, कैल्सीफेरोल। ये विटामिन d का रासायनिक नाम है। तो विटामिन d हमें किससे मिलता है, तो सूर्य के प्रकाश से, मछली के तेल से, अंडा और मांस से हमें विटामिन d मिलता है। तो एक बात याद रखिएगा कि सूर्य के प्रकाश में विटामिन d नहीं होता। ज़्यादातर हमें लगता है कि जो सूर्य का प्रकाश होता है उससे हमें विटामिन d मिलता है, ये गलत है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो हमारा शरीर है ना, ये विटामिन d बनाता है। यानी कि जो सूर्य का प्रकाश है वो हमारे शरीर को चाहिए विटामिन d बनाने के लिए, लेकिन सूर्य के प्रकाश में विटामिन d नहीं होता। जब हम सूर्य का प्रकाश लेते हैं तो हमारा शरीर विटामिन d बनाता है, क्योंकि ज़्यादातर हम यही सुनते हैं कि सूर्य के प्रकाश में विटामिन d होता है। नहीं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हमारे शरीर में विटामिन d बनता है। तो विटामिन d का स्रोत क्या है? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हमारे शरीर में विटामिन d बनता है, मछली के तेल से मिलता है, अंडे से और मांस से विटामिन d हमें मिलता है। तो विटामिन d को धूप का विटामिन भी कहते हैं, और क्यों कहते हैं ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे धूप का विटामिन भी कहते हैं। और ये विटामिन हमारे शरीर में बनता है तो ये हार्मोन की तरह कार्य करता है, इसीलिए इसे हार्मोन विटामिन भी कहते हैं। तो ये भी प्रश्न पूछा गया है कि हार्मोन विटामिन किसे कहते हैं, तो विटामिन d को ही हार्मोन विटामिन कहते हैं। और ये हमारे शरीर में तेज़ी से बनने वाला विटामिन होता है। कौन सा विटामिन? Vitamin D. तो विटामिन d की कमी से हमारे शरीर में कौन से रोग होते हैं? तो हड्डियों से रिलेटेड रोग हमारे शरीर में विटामिन d की कमी से होते हैं। पहला रोग है रिकेट्स। तो ये बीमारी बच्चों में होती है। तो इस बीमारी से बच्चों की हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। जैसा आप चित्र में देख रहे हैं, जो ये पहली इमेज है ये नॉर्मल बोन है, यानी कि जैसे एक बच्चे की हड्डी होनी चाहिए। और जो ये दूसरा चित्र है इसमें दिखाया गया है कि रिकेट्स के कारण क्या हो गया है, हड्डियां आप देख रहे हैं बाहर की ओर मुड़ गई हैं। तो इसी बीमारी को क्या कहते हैं, रिकेट्स कहते हैं, जिसके कारण हड्डियां कमज़ोर होकर मुड़ जाती हैं।
और दूसरी बीमारी है ओस्टियोमैलेशिया। तो ये बीमारी वयस्कों में होती है और इसमें क्या होता है, इसमें भी हड्डियां नरम होकर लचीली हो जाती हैं। तो जो रिकेट्स बीमारी होती है ये बच्चों में होती है और जो ओस्टियोमैलेशिया बीमारी होती है ये वयस्कों में होती है। तो विटामिन डी की कमी के कारण हड्डी से रिलेटेड बीमारी होती है रिकेट्स और ओस्टियोमैलेशिया। उसके बाद आगे है विटामिन e। तो विटामिन e का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरोल। तो इसका स्रोत क्या है? तो विटामिन e हमें सोयाबीन से, अंकुरित अनाज से, अंडा, दूध आदि से मिलता है। तो इसे सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं। विटामिन e के कारण ही हमारे चेहरे पर ग्लो आता है, तो इसे सौंदर्य विटामिन भी कहते हैं। ये झुर्रियों से रक्षा करता है और त्वचा पर चमक पैदा करता है। तो विटामिन e को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है। तो विटामिन e की कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग होता है? तो विटामिन e की कमी से महिलाओं में बांझपन हो जाता है और पुरुषों में नपुंसकता का प्रभाव आ जाता है। तो विटामिन e की कमी से क्या होता है कि महिलाओं में बांझपन आ जाता है, वो संतान की उत्पत्ति यानी कि बच्चे पैदा नहीं कर पाती, और पुरुषों में भी नपुंसकता का प्रभाव आ जाता है और इसकी कमी के कारण उम्र से पहले बुढ़ापा आने लगता है और जनन क्षमता में कमी हो जाती है। तो बेसिकली विटामिन e की कमी से क्या होता है, जनन क्षमता में कमी हो जाती है। उसके बाद आगे देखते हैं विटामिन k। तो विटामिन k का रासायनिक नाम क्या है? फिलोक्विनोन। तो इसका स्रोत क्या है, ये हमें कहाँ से मिलता है? तो टमाटर, हरी पत्तेदार सब्जियों से और हमारी आंतों में भी विटामिन k उत्पन्न होता है। तो विटामिन k की कमी से हमारे शरीर में क्या होता है? तो इसकी कमी के कारण हमारे रक्त का थक्का नहीं बन पाता। तो विटामिन k क्या करता है? रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। यानी कि जब भी हमारे शरीर में कहीं पर चोट लग जाती है तो पहले तो खून निकलता है, लेकिन उसके बाद क्या होता है, खून जम जाता है, खून बहना बंद हो जाता है। वो किसके कारण? विटामिन k के कारण। पर अगर हमारे शरीर में विटामिन k की कमी होगी तो क्या होगा? रक्त का थक्का नहीं बनेगा, यानी कि कहीं पर चोट लगेगी तो खून बहता ही रहेगा, रुकेगा नहीं, यानी कि रक्त का थक्का नहीं बनेगा। तो विटामिन k की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है? रक्त का थक्का नहीं बन पाता। तो विटामिन b को छोड़कर हमने बाकी के विटामिन पढ़ लिए। अब हम विटामिन b की जो पूरी फैमिली है उसके बारे में पढ़ते हैं। तो पहले है विटामिन B1, जिसे विटामिन b कहिए या बी वन कहिए। तो विटामिन B1 का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन। और इसका स्रोत क्या है? तो मूंगफली, हरी पत्तेदार सब्जियां, दूध, मांस, अंडा आदि से हमें विटामिन बी मिलता है। तो ज़्यादातर विटामिन हमें हरी पत्तेदार सब्जियों से मिल जाते हैं। दूध से और हरी पत्तेदार सब्जियों से ज़्यादातर विटामिन हमें मिल जाएंगे। तो विटामिन बी वन हमें किससे मिलता है? मूंगफली से, हरी पत्तेदार सब्जियों से, दूध से, मांस से और अंडे से। तो विटामिन बी वन की कमी के कारण हमारे शरीर में कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी वन की कमी के कारण बेरी बेरी रोग हमारे शरीर में हो जाता है, जिसमें क्या होता है, हमारी मांसपेशियों में खिंचाव आता है। तो विटामिन बी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? Beri beri. तो विटामिन बी वन के बाद है विटामिन बी टू। तो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो राइबोफ्लेविन इसका रासायनिक नाम है। और ये हमें किससे मिलता है? तो केले से, हरे पत्तेदार सब्जियों से, दूध से, मांस से और अंडे से विटामिन बी टू मिलता है। और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग होता है? तो जीभ संक्रमित हो जाती है, अर्थात जीभ पर छाले पड़ जाते हैं और त्वचा और होंठ का फटना, जिससे किलोसिस रोग हो जाता है। तो इसकी कमी से हमारी त्वचा और होंठ फटने लगते हैं और जीभ होंठ फटने लगते हैं और जीभ पर छाले पड़ जाते हैं। तो ये किसकी कमी के कारण होता है? तो ये विटामिन बी टू की कमी के कारण होता है। उसके बाद है विटामिन बी थ्री। तो विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है निकोटिनामाइड या Niacin. तो इसका स्रोत क्या है? तो ये हमें मूंगफली से, हरी पत्तीदार सब्जियों से, दूध से, मांस से मिलता है। तो इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो इसे पिलाग्रा कहा जाता है। तो इसकी कमी से हमारे शरीर में पिलाग्रा हो जाता है, जिसे फोर डी सिंड्रोम कहा जाता है। तो फोर डी सिंड्रोम क्या है? इसमें चार डी आएंगे, जैसे लिखा है ना फोर डी। तो कौन कौन सा? डायरिया, तो इससे पहले दस्त लग जाएगी, यानी कि पतली पतली लेटरिंग होने लगेगी। दूसरा है डिमेंशिया, मानसिक विकृति एवं मंद बुद्धि की स्थिति हो जाती है। तीसरा है डर्मेटाइटिस, जिसमें त्वचा में सूजन हो जाती है और खुजली हो जाती है। और चौथा डी है डेथ, यानी कि अंत में अगर हमारे शरीर में लगातार विटामिन बी थ्री की कमी बनी रहे तो अंत में मृत्यु भी हो सकती है, इसीलिए इसे फोर डी सिंड्रोम कहा जाता है। तो फोर डी कौन कौन से हैं? डायरिया, डेमेंशिया, डर्मेटिसिस और डेथ, ये इसके फोर डी हैं। इसे पिलाग्रा भी कहा जाता है। ये विटामिन बी थ्री की कमी के कारण होता है। उसके बाद देखते हैं vitamin B five, B four नहीं है, विटामिन बी फाइव।
तो विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? पेंटोथेनिक अम्ल। और इसका स्रोत क्या है? तो टमाटर से, मूंगफली से, दूध और मांस से हमें विटामिन बी फाइव मिलता है। और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग होता है? तो हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं और मंद बुद्धि होना, ये दोनों कमियां किसके कारण होती हैं? विटामिन बी फाइव की कमी के कारण होती हैं। तो ज़्यादातर ये पूछा जाता है कि हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं किसकी कमी के कारण? विटामिन बी फाइव की कमी के कारण हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं। उसके बाद है विटामिन बी सिक्स। तो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। और ये हमें किससे मिलता है? तो मांस से, अनाज से, बादाम और सब्जियों से विटामिन बी सिक्स मिलता है। और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो एनीमिया यानी कि खून की कमी हो जाती है और त्वचा रोग विटामिन सी की कमी के कारण होता है। तो कौन-कौन से रोग होते हैं? एनीमिया होता है और त्वचा रोग हो जाता है। उसके बाद आगे है विटामिन बी सेवन। तो बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है Biotin. और इसका स्रोत क्या है? तो मांस, अंडा, दूध और सब्जियां इसका स्रोत है। और विटामिन बी सेवन को ही विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखिएगा विटामिन बी सेवन का ही अन्य नाम क्या है? Vitamin H. और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो लकवा मार जाता है, शरीर में दर्द होने लगता है और बालों का गिरना भी विटामिन बी सेवन की कमी के कारण होता है। तो लकवा, शरीर में दर्द और बालों का गिरना किसकी कमी के कारण होता है? विटामिन बी सेवन की कमी के कारण होता है और इसे ही विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद आगे है विटामिन बी नाइन। तो विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? फोलिक अम्ल यानी कि Folic acid. और इसका स्रोत क्या है? तो विटामिन बी नाइन हमें दालों से, सब्जियों से और अंडे से मिलता है। और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो एनीमिया और पेचिश रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो बी नाइन की कमी के कारण होता है। इसका रासायनिक नाम बहुत बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा बी नाइन का रासायनिक नाम है फोलिक अम्ल। कौन सा? फोलिक अम्ल। उसके बाद आगे चलते हैं और विटामिन बी की फैमिली का आखिरी विटामिन है विटामिन बी ट्वेल्व। इसका रासायनिक नाम क्या है? तो साइनोकोबालामिन इसका रासायनिक नाम है। और ये हमें किससे मिलता है? तो ये हमें दूध से, मांस से, अंडे से और पनीर से विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। और कोबाल्ट जो कि एक खनिज लवण है, ये विटामिन बी ट्वेल्व का एक महत्वपूर्ण घटक है। तो ये भी पूछा गया है कि कोबाल्ट खनिज लवण किस विटामिन में पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में। इसका नाम ही क्या है? साइनोकोबालामिन। तो इसी में क्या है? कोबाल। तो कोबाल्ट जो खनिज लवण है किसमें पाया जाएगा? तो ये विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाएगा। और इसकी कमी से हमारे शरीर में कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया यानी कि खून की कमी हो जाती है और हमारा शरीर पीला पड़ जाता है। इसी को पांडु रोग कहते हैं। जो पांडु रोग है ये एनीमिया से ही मिलता जुलता रोग है, जिसे हम पीलिया कह देते हैं। इसमें क्या होता है? हमारे शरीर का खून कम हो जाता है और शरीर पीला पड़ जाता है। किसकी कमी के कारण? विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण। तो यहाँ पर हमारा थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं ना, वो आपको प्लेलिस्ट में एक ही साथ मिल जाएंगी। यानी कि अगर आपको हिस्ट्री पढ़नी है तो प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत की जो मैंने प्लेलिस्ट बनाई है, इसमें आपको हिस्ट्री की सारी videos मिल जाएंगी। और इसी के साथ अभी हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं तो मैंने बायोलॉजी की भी प्लेलिस्ट बना दी है, जिसमें आपको बायोलॉजी की सारी videos जो भी मैं बना रहा हूँ एक ही साथ मिल जाएगी। तो आपको कोई भी वीडियो देखनी होती है ना, तो आप प्लेलिस्ट में चले जाइए और प्लेलिस्ट में जो भी सेक्शन आप चूज़ करेंगे उससे रिलेटेड जितनी भी वीडियो मैंने बनाई है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। जैसे आपको आधुनिक भारत पढ़ना है तो आधुनिक भारत की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आधुनिक भारत से रिलेटेड जो भी मैंने वीडियो बनाई है एक ही साथ आपको मिल जाएगी। तो अब हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और पहला प्रश्न देखते हैं। तो पहला प्रश्न है कि विटामिन शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो विटामिन शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो फंक ने। इसका सही जवाब क्या है? Option B. अगला प्रश्न है कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? तो हमने ट्रिक से पढ़ा था डब्ल्यू बी सी, तो वाटर में विटामिन बी और विटामिन सी घुलनशील होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो ऑप्शन सी यानी कि उपयुक्त दोनों, विटामिन बी और विटामिन सी दोनों ही जल में घुलनशील हैं। अगला प्रश्न है कि नींबू में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो जो खट्टे फल होते हैं इनमें कौन सा विटामिन पाया जाता है बताइए? विटामिन ए, बी, सी या डी? तो खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है। तो नींबू में कौन सा विटामिन पाया जाएगा? Vitamin C. इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो अब आप ट्रिक को याद करिए। ट्रिक क्या थी? रथ एक टॉफी। तो यहाँ पूछा गया है विटामिन सी, तो रा विटामिन ए का है, था विटामिन बी का है, रथ निकल गया, बच्चा एक, तो ए से आएगा इसका सही जवाब। तो ए से देखिए क्या है, Ascorbic acid. तो इसी प्रकार आपको ट्रिक का इस्तेमाल करना है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Ascorbic acid, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है।
अगला प्रश्न है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस। तो रतौंधी किस विटामिन की कमी के कारण होता है? ए, B, C या डी? तो रतौंधी Vitamin a की कमी के कारण होता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि नपुंसकता या बंध्यता यानी कि बांझपन किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो बताइए, जनन शक्ति में कमी यानी कि जनन शक्ति में कमी किस विटामिन के कारण होती है? तो इसका सही जवाब होगा Vitamin e. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि रोग पेलेग्रा निम्न में से किसकी कमी के कारण होता है, जिसे हम फोर डी सिंड्रोम कहते हैं? तो ये विटामिन बी थ्री के कमी के कारण होता है, पर ऑप्शन में आपको बी फाइव दिया हुआ है, बी टू दिया हुआ है और बाकी के रासायनिक नाम दिए हुए हैं। तो यहाँ पर अब आपको अपनी ट्रिक याद करनी है, जो विटामिन बी की फैमिली की ट्रिक थी थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। तो आपको इतना पता है कि बी थ्री की कमी के कारण होता है, तो बी थ्री तीसरे नंबर पर आएगा। तो ट्रिक क्या थी? थोड़ा न्यू पेंट पर बायो फंसा। तो थोड़ा को तो हटा दो क्योंकि ये विटामिन बी वन और बी टू का है। बी थ्री का होगा न्यू यानी कि ना से शुरू होगा। अब आप ऑप्शन देखो तो एक है Niacin और दूसरा विटामिन क्या है? राइबोफ्लेविन। तो कौन सा सही होगा इसमें? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए Niacin. अगला प्रश्न है कि विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो बताइए, विटामिन सी हमें भरपूर मात्रा में किससे मिलता है? आंवले से। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो Vitamin a की कमी के कारण रतौंधी, बी की कमी के कारण बेरी बेरी और सी की कमी के कारण स्कर्वी रोग होता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि स्कर्वी रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो विटामिन सी की कमी के कारण। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। तो अगला प्रश्न है कि मनुष्यों द्वारा मूत्र में आमतौर पर उत्सर्जित होने वाला विटामिन कौन सा है? तो कौन सा विटामिन हम मूत्र के द्वारा बाहर निकाल देते हैं जो पानी में घुलनशील होगा? कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील होता है? बी और सी। तो यहाँ पर ऑप्शन में कौन सा विटामिन दिया है बी और सी में से? तो विटामिन सी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी यानी कि विटामिन सी। अगला प्रश्न है कि किस विटामिन की कमी के कारण बच्चों के अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं? तो हड्डियों से रिलेटेड कौन सा विटामिन था? तो विटामिन डी था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। तो आज का आखिरी प्रश्न है कि विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो जो आखिरी विटामिन था बी ट्वेल्व हमने पढ़ा था जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए साइनोकोबालामिन। तो आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।